प्रोफेशर रामतपस्वी की आवास में सौट सर्किट से लगी आग लग गई प्रोफेशर रामतपस्वी सिंग की आवास पर आज एहले सौट सर्किट से आग लग गई जिससे घर में रखे लगबग 3 लाख मुल्ले की समान जल पर खाक हो गए बाग में फायर ब्रिगेट के सजयोग से आग पर काबू पाया गया ग्रेश्वामिनी डॉक्टर सुमनता ने बताया कि उनका पुत्रव उनकी पुत्रवधू अपने बच्चों के साथ घर के प्रतम तल्ले में सोई थी तब तभी लगबग चार बजे सुबह सौफ तर्किक से घर में आग लग गई जिससे घर में रखे सभी समान चल गए हम लोग तो सब सोय हुए थे सुबह चार बजे की तब लोग नींड में थे अलाकि मैं जगी हुई थी तब यत मेरी चीप नहीं है इसलिए मैं जगी हुई थी सारे लोग सो रहे थे और उपर में क्या हुआ हुआ उटो नीचे से हुआ नहीं बहु मेरी जब चिलाने लगी तो हमको लगा कि कोई घटना दुर घटना कुछ हुई है तभी चिला रही बेताहसा चीप निकले बाहर तो इसीरी से दौरते आ रही थी है कि मैं स्विच ऑफ कि जिए आग लग जगई है घर में सब जल रहा है मैं स्विच कम जल ड़ी एक बका करने पाई कि अमी जाके सी बीच ऑफ किये और सब को बाहर बुलाए कि परोशी परोशी को चिला बुलाओ धर में तीन लोग से मर्द तीनोः लोग बुज हाने में हम लोग चिलाए तो पडोस से इसरार उफसार सब दोड़ करके उलोग आया, लोग अपने घर से ही बाल्टी में पानी बाली सकते के आया, घर में भी बाल्टी में पानी सकते के लोग पानी डालने लगा, मैं हलका सा ध्यर्मने वाग की लपट इनों को लगी है, वे खास दे नहीं हुआ है, बच्चे भी नीचे आ गए थे, लेकिन धर का एक भी सामान कुछ नहीं बचा, बल्व तक बचा है, जुछना बिजली, ये अनुमान इसलिए हुआ है कि बिजली का उफकरन समूचा एक बल जल तक जल किया, कुछ भी नहीं बचा, तो निश्चित रूप से वह स्वाट सत्कित सहिया, जहां पर वो बोड से जहां जाल रहा था ज्यादा वहीं नीचे में इन्वर्टर और बैटरी ड़का, और वहीं पर बगल में सोफा था, तो सोफा में आग पकड़ लिया और करता है, और दावदा जला है, लेकिन अलमानता सब का अगर करेंगे तो धाई तिन लाख रुपेश को ही जाएंगे, क्योंकि सारी चीजें थी, टीवी, फ्रीज, वासिंग मशीन, पेसी, चार पंखा, बल बल बुरे घर में जितना था, स्वीच बोर्ड, कुछ बचाने है चार एपास लाखु केता है